Hey guys, welcome to my new video में। तो गाइज आज इस वीडियो में बताने वाले हैं कि आप लोग Chrome Browser को इस्तेमाल करते होंगे, सभी के मोबाइल में Chrome Browser होगा, लेकिन आप लोगों को जो भी ब्राउजिंग करते होंगे, आप लोग सर्च करते होंगे, सारा कुछ आप लोगों को Chrome Browser से ही होता है। तो आप लोग क्या करते हैं, यहाँ पे Chrome Browser के अंदर कुछ ऐसी सेटिंग है जो आप लोग कर लोगे तो आपका मोबाइल कभी हैंग नहीं करेगा। तो जैसा कि मैं बता रहा हूँ आप लोगों को, रियल में आप लोगों का अगर आप लोग कर लेंगे तो आपका मोबाइल चाहे जितना भी पुराना हो लेकिन आपका मोबाइल हैंग नहीं करेगा, या आप लोगों का सस्ता से सस्ता फ़ोन हो तो भी आप लोगों को हैंग नहीं करेगा। तो ऐसी कौन सी आप लोगों को Chrome Browser के अंदर सेटिंग करना है जिससे कि आप लोगों का मोबाइल जो है बहुत दिनों तक आपका हैंग ही नहीं करेगा। तो मेरे साथ अगर आप लोग फॉलो कर लीजिए, आपका मोबाइल में साथ में सेटिंग कर लोगे तो आपको ऑटोमेटिक पता चल ही जाएगा कि आपका मोबाइल पहले कैसा चला था, अब कैसा चला है। तो दोस्तों आप लोगों को करना क्या, मेरे साथ आप फॉलो कर लीजिए। तो चलते हैं, वीडियो को शुरू कर देते हैं। तो आपको करना क्या, Chrome Browser को ओपन कर लेना है और यहाँ पे थ्री डॉट का ऑप्शन मिला है, इस पर क्लिक कर देना। यहाँ पे आपको मिल जाएगी सेटिंग। जैसे आप लोग सेटिंग पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप लोगों को पहले आप लोगों को यहाँ पे जो सिंक का ऑप्शन मिला इस पर क्लिक कर देना। पहली सेटिंग आपको ये कर लेना। यहाँ पे क्या है, आपको जितने भी बैकग्राउंड में हमारी ये प्रोफाइल होती हैं, जितने ऐप्स होते हैं, ये सारे हमारे बैकग्राउंड में हमेशा चलते रहते हैं। तो ऐसे में क्या करना है आप लोगों को, तो ज़्यादा हमारा मोबाइल जो हीट करता है उससे में हमारा मोबाइल जो हैंग कर देता है। तो आपको करना क्या, इसको टर्न ऑन होता है तो आपको इसको ऑफ करके रखना है। ऑफ करने के बाद क्या होता है, आप लोगों को यहाँ पे जितने भी आप लोगों को हैं ये सारे आप लोगों को यहाँ से इनको बंद कर देना है। अब आप लोगों का जितना भी बैकग्राउंड में एप्लीकेशन है वो आप लोगों को सिंक नहीं कर पाएंगी और आप लोगों का जो मोबाइल है हैंग नहीं करेगा। फिर से आपको क्या करना है, Chrome Browser को ओपन करना, थ्री डॉट पर क्लिक कर देना, फिर से आपको सेटिंग में चले आना। जैसे सेटिंग पे चले आओगे, नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा आपको प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको क्या होता है, यहाँ पे आपको मिल जाएगा send and do not track request off, इस पर क्लिक कर देना। यहाँ पे क्या होता है, आप लोग दूसरी सेटिंग ये है, ये क्या होता है, आप लोगों का जो भी है आप लोगों को ट्रैक कर लेता है। जब भी ब्राउजरिंग आप लोग करते हैं ना, ब्राउजर पे कुछ भी सर्च करते हैं, वहाँ पे आप लोगों को ट्रैक कर लेते हैं गलती से। तो यहाँ पे अगर आप लोग इसको टर्न ऑन कर लोगे तो आप लोगों का कोई भी ट्रैक नहीं कर पाएगा। ट्रैक का मतलब आप लोग कोई भी साइट को ओपन करते हैं या एप्लीकेशन को ओपन करते हैं, वहाँ पर आप लोगों को गलत गलत जगह पर लेकर चला जाता है, जिससे कि आपका मोबाइल सही से नहीं चलता, बहुत ही ज़्यादा हैंग करता है। तो अगर आप लोग ये ऑन कर लोगे तो आपको कोई ट्रैक नहीं कर पाएगा, तो आपको इसको ऑन करके रखना है। तो दो सेटिंग आपको ये कर लेना है। तीसरी सेटिंग आपको क्या करना है, नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा सेव ब्राउजिंग, तो आप लोगों को इस पर क्लिक कर देना। यहाँ पे जो भी हम ब्राउजरिंग करते हैं, मतलब Chrome Browser से कुछ भी करते हैं, वो हमारा सेव नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पे स्टैंडर्ड प्रोडक्शन पर क्लिक होता है।
यहाँ पे क्या आता है, हम करते कुछ हैं होता और कुछ है। तो आप लोगों को यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे इंसेक्टेड प्रोडक्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे क्लिक करने से क्या होता है, हमारा जितना भी ब्राउजिंग हम करते हैं वो सेफ रहता है, हमारा हैंग नहीं मोबाइल कर पाता है। जैसा कि आप लोगों को आगे मैंने बताया है कि कोई भी एप्लीकेशन अगर आप लोग ऑन करोगे तो केवल वही आप लोगों को ऑन होगा, कोई उसमें गलत गलत ऐड आ जाते हैं, फिर आप लोगों को दूसरे साइड पर लेकर चले जाते हैं, जो आप लोग करना चाह रहे हैं वो नहीं हो पाता है, जिससे कि आपका मोबाइल बहुत ही ज़्यादा हैंग करता है। तो आपको अपना सेल्फ ब्राउजिंग कर लेना है। तो स्टैंडर्ड प्रोडक्शन पर से हटा के आप लोगों को इंसेक्टेड प्रोडक्शन पर क्लिक कर देना। तीसरी आप लोगों को सेटिंग ये कर लेना है। आप बैक हो जाएंगे, आप लोगों को फिर से प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी के अंदर ही चले आना और यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा ऊपर में आप लोगों को क्लियर ब्राउजिंग डाटा। यहाँ पे क्या होता है, हमारा जितना भी साल आप लोगों का जितना साल पुराना मोबाइल हो जाता है उतने साल का डाटा यहाँ पे आप लोगों का सेव रहता है। जैसे कि आप लोगों को हिस्टोरी में चले जाएं किसी भी हिस्टोरी, तो यहाँ पे देख लो ब्राउजिंग हिस्टोरी लिखा है। यहाँ पे जितना भी मैं सर्च करता हूँ सारा यहाँ पे सेव रहता है, तो जिससे कि हमारा मोबाइल बहुत ही ज़्यादा हैंग करता है। तो यहाँ पे आपको इसको डाटा को क्लियर करते रहना चाहिए आप लोगों का। अगर अभी तक आपने मोबाइल लिया है, चाहे जितना भी पुराना मोबाइल हो, किया ना हो, तो आप लोगों को यहाँ से डाटा इन तीनों पर आप लोगों को क्लिक कर देना। इस तरीके से आप होगा तो आप लोगों को इस तरीके से आपको टिक कर लेना है और यहाँ से आप लोगों को क्लियर डाटा कर लेना है। जैसे क्लियर डाटा करोगे जितना भी ब्राउजिंग आपने किया होगा सारा को डिलीट हो जाएगा, जिससे कि आपका मोबाइल hang problem से बिल्कुल मुक्त हो जाएगा। अब आप लोगों को सबसे पांचवी जो आप लोगों को सेटिंग है, और अभी तक मैंने जो है आप लोगों को क्रोम ब्राउज़र के अंदर से बताया है क्या आपको करना था, वो सेटिंग चार सेटिंग आप लोगों को क्रोम ब्राउज़र के अंदर से मैंने बताई हैं। अब आप लोगों को क्रोम ब्राउज़र के ऊपर से करना है, वो कैसे करना है, आप लोगों को इस तरीके से कुछ रिफ्रेश कर लेना है और फिर आप इन्फॉर्मेशन पे चले जाना है और यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे मिल जाएगा इंस्टॉल एंड काउंट ऐप्स, ये वाला एप्लीकेशन। यहाँ पे आप लोगों को बहुत इंपॉर्टेंट, आपको बहुत ही ध्यान देना है, ये मोस्ट सेटिंग है, बहुत ही अच्छी सेटिंग है। आप लोगों को अगर ये कर लोगे तो आपका मोबाइल मरते दम तक हैंग ही नहीं करेगा। इसको आप लोगों को टर्न ऑफ कर लेना, आप लोगों को भी सभी के में टर्न ऑन होगा। इससे क्या होता है, हमारा जब भी कोई आप लोगों को यहाँ पे ऑन होता है तो हमारी जो एप्लीकेशनें जो हैं ऑटोमेटिक यहाँ पे अनसोन्स ऐप पर चली के आप लोगों को डाउनलोड हो जाती हैं। जैसे कि वायरस बाय कोई एप्लीकेशन ऑटोमेटिक डाउनलोड हो जाती है, जिससे कि अपना मोबाइल बहुत ही ज़्यादा हैंग करता है। अगर आप लोग इसको टर्न ऑफ करके रखोगे ना तो आपका जो डाटा है वो भी क्लियर सेफ्टी से रहेगा, आपका जो बैटरी है वो भी सेफ्टी से रहेगा। इसका डिस्क्रिप्शन आप लोग आसानी से पढ़ सकते हैं क्या इसमें है। तो आप लोगों को हमेशा इसको टर्न ऑफ करके रखना है ताकि आपका कोई ऑटोमेटिक कोई भी एप्लीकेशन से आपके मोबाइल में डाउनलोड ना हो और आप लोगों का कोई hang problem नहीं होगा। तो आप लोग प्ले स्टोर अगर चला रहे हो, क्रोम ब्राउज़र चला रहे हैं, कितनी भी एप्लीकेशन चला रहे हैं, तो आप लोगों को इसी तरीके से टर्न ऑफ कर लेंगे तो आपका मोबाइल बहुत ही कम हैंग करेगा ही नहीं बिल्कुल। और दोस्तों मैंने ये जो पांच सेटिंग आपको बताई है, अगर कर लोगे तो आपका मोबाइल मरते दम तक हैंग नहीं करेगा। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, अगर आप लोगों को कोई राय हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना। मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।